नमस्कार मैं सुना लिकाजा जुब्री पोस्ट के खाशो बिग फाइब लेके फिर से हाजुरू इसमें हम बात करते हैं देशपर की बड़ी खबरों के बारे सबसे पहले बात करते हैं लोकस बचुनाओं के नतीजों के बाद उत्तर प्रदेश के मुख मंत्री एवं बसपा सुप्रीम मायबती ने पार्टी में बदलाओं को लेकर आज बैठक बोलाई है इस बैठक में पदधिकारी हिस्ता लेने लखनव इस्तित उनके आवास पर पहुंचेंगे साथ ही बारा सीटों पर होने बाले उपचुनाओं की तैयारी को लेकर भी रणनीतियां बनेंगी बिहार में चमकी बुखार का कहर जारी है आप तक इसमें मरने वाले बच्चों की संख्या 147 हो चुकी है वहीं बिहार सरकार ने श्री कृष्ण कॉलिज एवं हॉस्पिटल के सीनियर डॉक्टर भीम सेन कुमार को लापरवाई के चलते निलंबित कर दिया है पूर्व केंद्रिय मंत्री मेंका गांदी और उनके बेटे बीजेपी सांसत वरुन गांदी अपने पिता की पूर्ण तिती पर दिल्ली के शांती भवन में श्रधान जली देने पहुँचे उनके साथ वहाँ पर कई बड़े नेता मौचूद थे बीजेपी संस्तापक शामा प्रसाद मुखर जी के पूर्ण तिती के मौके पर केंद्रिय ग्रह मंत्री आमिट शा एवं कारेकारी अध्यक्ष जेपी नड़्डा सहित कई बड़े नेता राजधानी के बीजेपी मुख्याले में श्रधान जली अर्पित करने पहुँचे विवार सुबा उनकी तबियत में सुधार होने के बाद अब उन्हें डिस्चार्ज कर दिया गया है